नमस्कार रामराम किसान भायो, आप सभी किसान भायो का स्वागत है, आपके अपने इस यूट्यूड चैनल पर मेरा नाम है सिवम दाख़ किसान भाईयों आज किस वीडियो में अपने बात करेंगे जिसे कि आपने थमदेल में देखा होगा कि जो टेक्टर रहता है उसके पीछे ये जो चार्जर है ये क्यों लगाया जाता है और अधिकतर किसान भाईयों को किसी को भी पता नहीं है कि ये इसका जो main car रहे है काम क्या है तो आज इस video में अपन ये बात करेंगे कि ये किस काम के लिए यहाँ पर दिया होता है तोस्तों इसमें सबसे पहले तो सबसे याद अफवाय फेला जाती थी कि इसमें mobile charge करने के लिए यहाँ जो charger socket दिया है जी बिल्कुल नहीं मैंने इसमें mobile का charger भी लगा के देखा mobile charge बिल्कुल नहीं होता है इससे क्योंकि इसमें आता है DC करन्ट जो कि हमारी battery का 12V नोर्मल रहता है और जो charger रहता है वो हमारा AC करन्ट का रहता है 240V का तो वो बिल्कुल भी यहाँ पर आपको support नहीं करेगा लेकिन हाँ दोस्तों यह जो charger है इसमें अपना बेटरी वाला जो charger आता है DC वो mobile charge इसमें लगा कर हम कर सकते हैं उसके बाद आप यह जो देख रहा है तीन इसमें यह जो तीन है यह इसमें अर्थिंग है और यह दो उफर और दो नीचे यह जो फेज है इसका जो car रहे है किसान भाई यह जो main तो इसका जो अपना जो trailer रहता है 7 pin trailer socket बोलते हैं इसको और 7 pin socket trailer इसलिए बोला जाता है इसको की जो अपना जो feature trolley रहती है ट्राली में बहुत सी बार बहुत सी जो trolley आती है उसमें बहुत भाई indicator लगवा के रखते है indicator, brake light, उसके बाद parking light तीन light है रहती है उसमें तो तीनो light को यहाँ पर यह connection दिया गया है इसमें हम parking light भी चला सकते है और जो अगर हमाई tractor की parking light चलाएंगे left side का तो left side की indicator की light trolley की चलेगी अगर right side का चलाएंगे तो right side की चलेगी अगर brake दबाएंगे तो हमारी जो light है फीचे trolley की वो भी चलेगी इस काम के लिए socket दिया गया है और जैसे कि हम threser वगेरा चलाते हैं तो threser वगेरा पर चलाने के लिए जैसे कि हमको अगर कोई light लेना है मैंने की headlight क्या हो सकता है फीचे तो उससे हम light ले सकते हैं parking light जो की बोला जाता है और जो हमारे music system रेते हैं देख सकते हैं मैंने music system लगा रखा है इसके लिए भी ये point दिये गया है दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि ये point किसलिए दिये गया है तो वीडियो को like करें चनल को subscribe करें पासवाली गंटिक बटन को जरूर से दबादे धन्यवाद